ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे hema ke vrat katha upay चैनल में स्वागत है। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर सावन का व्रत यानी कि सावन के महीने में जो सोमवार पड़ते हैं उनका व्रत अगर आप रखते हैं तो आपको कौन सी चीज़ें खानी चाहिए, ठीक है। सभी हम आपको एक एक करके बताने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें मेरी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। देखो, हिंदू धर्म में सावन का विशेष महत्व होता है। इस अवसर पर कई महिलाएं सावन के सोमवार का व्रत रखती हैं। यहाँ तक कुछ लोग जो महिला होती हैं वो व्रत रखते हैं और पूरे महीने ही व्रत रखती हैं। कई लोग इस सीजन में सेंधा नमक का प्रयोग करते हैं पूरे महीने। कुछ लोग तो फलाहार से ही व्रत रखते हैं। तो अपने अपने तरीके से सभी व्रत रखते हैं, भोलेनाथ को प्रसन्न करते हैं। आपको देखो, अगर व्रत रखती हैं तो आपको क्या-क्या खाना चाहिए वो सभी हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहला देखो, सावन के महीने में अगर व्रत रखते हैं तो कई महिलाएं क्या करती हैं, एक फल से भी रख लेती हैं कि चार सोमवार हैं तो हम एक फल से रख लें, या फिर कई महिलाएं क्या होती हैं, खीर से रख लेती हैं, कि एक चीज़ लेती हैं या वो कुछ भी ले लें। कई महिलाएं क्या करती हैं, एक टाइम शाकाहार करती हैं, यानी कि फल फ्रूट है जो भी खाना होता है वो एक टाइम ही खाती हैं। तो आपको उस व्रत में खाना क्या है, सबसे पहले तो अगर आप इस तरीके से व्रत रख रहे हैं एक ही चीज़ से, तो आपको सुबह भगवान भोलेनाथ की पूजा करने के बाद एक टाइम का नियम बनाएं, सुबह या शाम आप मीठी खीर से अपना व्रत रख सकते हैं। मीठी खीर से अगर व्रत रखते हैं, खीर बनाकर भगवान भोलेनाथ को भोग लगाकर आप एक समय इसको खाते हैं तो भगवान भोलेनाथ इससे अति प्रसन्न रहते हैं और बहुत ही शुभ माना जाता है। भगवान भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। दूसरी चीज़, आपको देखो, खीरा जो होता है, खीरा होता है, चुकंदर होता है, वो आपको दो चीज़ें अगर भगवान भोलेनाथ को भोग लगाकर आप सभी हर सोमवार के दिन खाते हैं तो आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। ये चीज़ें भगवान भोलेनाथ को अति प्रसन्न है, प्रसन्न करती हैं और अति प्रिय हैं। इन चीज़ों को आपको सावन के महीने में ज़रूर खाना चाहिए। तीसरी चीज़, सब्जियों में देखो, सावन में आप कई तरह की सब्जियां जैसे लौकी, अरबी, कद्दू इत्यादि का सेवन करें। ये शुद्ध और सात्विक आहार माना जाता है। इसके अलावा कई तरह की चीज़ें यानी कि ताज़ा जो फल होते हैं आप उनको खाएं, ये सही माना जाता है और शुद्ध होता है। यानी कि जो व्रत होता है उसमें आपको शुद्ध चीज़ें खानी है और अगर इन चीज़ों का भोग लगाकर आप खाते हैं तो भगवान भोलेनाथ आपसे बहुत ही प्रसन्न रहेंगे और आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। आपको ये चीज़ें खानी है, बाकी आपको और चीज़ें नहीं खानी है, जैसे कि प्याज, लहसुन, मांस, मछली, ये सभी चीज़ें सावन के महीने में वर्जित मानी जाती हैं। अगर आप खाते हैं इन चीज़ों को तो सावन के महीने में इन चीज़ इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए, क्योंकि इनके खाने से आपके घर में भगवान भोलेनाथ का प्रकोप आपको सहन करना पड़ सकता है, क्योंकि ये अशुद्ध मानी जाती हैं, इनको आपको हाथ भी नहीं लगाना है। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।